दोस्तों, क्या आप किसी ऐसी चीज़ की तलाश में हैं जिससे कि आप अपने चेहरे को खूबसूरत बना सकते हैं और आप अपने चेहरे की झाइयाँ, झुर्रियों को कम कर सकते हैं, फाइन लाइन्स, रिंकल्स को कम कर सकते हैं, सारे दाग धब्बे दूर हो जाए, पिंपल्स के निशान दूर हो जाए, फिर चाहे आपकी उम्र 16 की हो या 50 की हो। तो जो मैं रेमेडी आज आपके साथ में शेयर करने वाली हूँ, इसके इस्तेमाल से आपके चेहरे पर चमक आएगी, आपके चेहरे पर निखार आएगा, स्किन आपकी ग्लोइंग बनेगी। और इस रेमेडी को बनाने के लिए सारी की सारी नेचुरल चीज़ों का इस्तेमाल मैं यहाँ पर कर रही हूँ, जो कि आपके घर पर ही ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएंगी। और जो भी इंग्रेडिएंट हम यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं वो इतने ज़्यादा पावरफुल है कि आपकी त्वचा को ये अंदर से निखारने का काम करेंगे। चलिए तो दोस्तों फटाफट से वीडियो को देख लेते हैं, लेकिन उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट ज़रूर करना चाहूँगी। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार आए हैं और अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, क्योंकि ऐसी इंटरेस्टिंग अमेजिंग वीडियोस मैं आपके लिए रोज़ लाती रहती हूँ। साथ ही वीडियो पर एक छोटा सा लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा, क्योंकि आपका एक एक लाइक मेरे लिए बहुत मायने रखता है। दोस्तों इस रेमेडी को बनाने के लिए जो सबसे पावरफुल चीज़ है और ये हमारा हीरो इंग्रेडिएंट है दोस्तों, वो है संतरे के छिलके। संतरे को आप खाने में काम में लीजिए, लेकिन इसके जो छिलके होते हैं ना दोस्तों, ये बहुत ही बेनिफिशियल होते हैं हमारे स्किन के लिए। इसमें ना ढेर सारे होते हैं एसेंशियल ऑयल्स, पोषक तत्वों का भंडार है संतरे के छिलके। वैसे तो संतरे के छिलके का पाउडर भी आपको मार्केट में मिल जाता है, लेकिन इस रेमेडी के लिए हम यहाँ पर फ्रेश छिलके का इस्तेमाल करने वाले हैं, जिससे कि आपको तुरंत ही इसका रिजल्ट देखने को मिलेगा। संतरे से कई ज़्यादा विटामिन सी होता है संतरे के छिलकों में। विटामिन सी सीरम वगैरह जो हम मार्केट से महंगे महंगे खरीद के लाते हैं, तो क्यों ना घर पे ही अवेलेबल इंग्रेडिएंट्स के साथ में जो चीज़ें हैं प्योर है उनका हम इस्तेमाल करेंगे और बनाएंगे रेमेडी को, जिससे कि आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट मिलेगा, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। अब एक ग्रेटर की मदद से संतरे के छिलके को आप पहले तो ग्रेट कर लीजिए। आप चाहें तो बारीक बारीक हाथों से टुकड़े भी कर सकते हैं और फिर इस तरीके से ग्रेटर की मदद से ग्रेट करके भी ले सकते हैं। ज़्यादा इसका नहीं, केवल एक छोटा चम्मच ही हमको यहाँ पर संतरे के छिलके चाहिए होंगे। छोटे छोटे से ग्रेट करने के बाद में जो टुकड़े मिलेंगे ना दोस्तों, उसका हम इस्तेमाल करने वाले हैं नारियल के तेल के साथ। ये देखिए बढ़िया तरीके से ग्रेट कर लिया है और जो ये मोटे मोटे से जो टुकड़े हैं उसको हम साइड में निकाल लेंगे, क्योंकि हमें यहाँ पर एक ही चम्मच इसकी ज़रूरत है दोस्तों, ज़्यादा नहीं लेंगे। ज़्यादा है तो आप इसको भी मिक्स कर सकते हैं। फ़िलहाल के लिए मैं इसको साइड कर लेती हूँ और जो बिल्कुल बारीक बारीक से क्रिस्टल्स हैं ना, उसको मैं यहाँ पर लूँगी। एक साफ़ खाली बाउल ले लीजिए और इसमें सारा जो भी हमने एक चम्मच ग्रेट करके लिया है वो आप संतरे के छिलके को डाल दीजिए। अब जो अगली चीज़ हम यहाँ पर लेने वाले दोस्तों वो है कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल का तेल। बस इसको आपको इसमें मिला लेना है। आप सोच भी नहीं सकते दोस्तों, ये रेमेडी इतनी ज़्यादा पावरफुल होने वाली है कि आप इसके रिजल्ट्स देखकर हैरान हो जाएंगे। और इसमें इतना ज़्यादा मात्रा में विटामिन सी होने वाला है, आपकी स्किन को इतना ज़्यादा फ़ायदा देने वाला है कि आप सोच भी नहीं सकते। लेकिन ध्यान रखिएगा, जब भी आप संतरे के छिलकों को लेते हैं ना, हमेशा धो कर लीजिएगा, धोने के बाद ही इसका इस्तेमाल कीजिएगा। अब इसमें हम मिलाएंगे थोड़ा सा ग्लिसरीन, यानी कि करीब एक चौथाई चम्मच आपको ग्लिसरीन मिला लेना है। सभी चीज़ों को मिक्स कर लीजिए अच्छे से। ग्लिसरीन जो है आपकी स्किन को, आपके त्वचा को ढीली पड़ने नहीं देता है, आपकी त्वचा को टाइट बनाए रखता है। फाइन लाइंस, रिंकल्स समय से पहले आने नहीं देता है ग्लिसरीन। आप देख सकते हैं तुरंत ही जो ऑयल का कलर है, आप खुद देख सकते हैं दोस्तों कितना ज़्यादा चेंज हो चुका है, यानी कि जो तत्व है, पोषक तत्व, वो इस ऑयल में उतर रहे हैं। और और भी ज़्यादा पोषक तत्व जो है इस ऑयल में आ जाए उसके लिए हम यहाँ पर इस्तेमाल कर रहे हैं डबल बॉयलर मेथड का। जी हाँ दोस्तों, जिससे कि इसमें ये जो ऑयल है ना और भी ज़्यादा पावरफुल हो जाएगा। अब बस ये जैसे गर्म हो जाए इसको आप निकाल दीजिए बाहर। अब दोस्तों ये जो रेमेडी है हमारी बन करके हो गई बिल्कुल तैयार। एक साफ़ खाली बाउल ले लीजिए और स्ट्रेनर की मदद से आप इस ऑयल को अच्छे से छान लीजिएगा। अब ऑयल का कलर आप देख सकते हैं दोस्तों पूरी तरीके से हो गया है चेंज। और ये जो रेमेडी है इतनी कमाल करने वाली है ना आपके चेहरे पर, आपकी स्किन पर, आपके स्किन टोन को ये लाइटन करेगी, ब्राइटन अप करेगी, आपके चेहरे को बिल्कुल ग्लास जैसे जो शाइन करता है ना दोस्तों, बिल्कुल वैसे बनाएगी। अब ये जो रेमेडी है ना दोस्तों आराम से आपकी चल जाएगी, हफ्ते भर तक आप इसको बना करके रखिएगा। I am sure हफ्ते भर के बाद वापस से दोबारा से आप इसको बनाएंगे। अब इसको और भी ज़्यादा पावरफुल बनाने के लिए मैं यहाँ पर मिला रही हूँ दोस्तों एलोवेरा जेल। जी हाँ, अब इसकी जो कंसिस्टेंसी हो जाएगी बिल्कुल सीरम जैसी कंसिस्टेंसी हो जाएगी और ये एक बहुत ही पावरफुल विटामिन सी सीरम हमने घर पे बना दिया है बिना एक भी रुपया खर्च किए। संतरे खाकर जो छिलके हम फेंक देते हैं अक्सर उसी छिलके को यहाँ पर मैंने इस्तेमाल करा है और इतनी पावरफुल रेमेडी बना करके तैयार कर दी दोस्तों। आप इसको लगा कर देखिए, I am sure आप कहेंगे कि आपने ये जो रेमेडी है हमें पहले क्यों नहीं बताई। खूब अच्छे से मिक्स कर दीजिए जब तक कि इसकी जो कंसिस्टेंसी है वो सीरम लाइक कंसिस्टेंसी ना हो जाए। ये देखिए बढ़िया सी कंसिस्टेंसी हमारी तैयार हो गई। आप इसे ना अपने चेहरे पर भी लगा सकते हैं, अपने हाथों पर भी लगा सकते हैं, हाथ पाँव पर भी लगा सकते हैं। और दोस्तों ये जो है ना टैनिंग को बहुत तेज़ी से रिमूव करने वाली है। अब इसे आप हफ्ते भर तक आराम से लगा सकते हैं, स्टोर करके रखिएगा किसी एयर टाइट कंटेनर में। अब इस सीरम को आपको लगाना कैसे है, कब है और इसके रिजल्ट्स भी बताऊंगी, वीडियो के एंड तक के ज़रूर बने रहिएगा दोस्तों। चेहरे को अच्छे से क्लीन कर लीजिए, कोई मेकअप, कोई धूल मिट्टी पसीना आपके चेहरे पर नहीं होना चाहिए। अच्छे से साफ़ करने के बाद ही इस सीरम को लगाइएगा दोस्तों, जिससे कि आपको इसका हंड्रेड परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेगा। छोटे से लेके बड़ों तक सभी इस सीरम को लगा सकते हैं, साथ ही लड़कियां भी लगा सकते हैं, लड़के भी लगा सकते हैं, क्योंकि हर कोई चाहता है कि हम हमारी स्किन जो है वो यंगर बनी रहे लंबे समय तक, हमारे स्किन टोन लाइटर हो, ये हर कोई चाहता है, चाहे लड़का हो चाहे लड़की हो। इसीलिए मेरे जो वीडियोस होते हैं ना दोस्तों अक्सर दोनों के लिए होते हैं, लड़के के लिए भी होते हैं, लड़कियों के लिए भी होते हैं, क्योंकि लड़कों को ज़्यादा कन्फ्यूजन हो जाता है कि ये हमारे लिए है कि नहीं, तो मेरे जो वीडियोज़ है अक्सर दोनों के लिए होते हैं, ये ध्यान में रखिएगा। अब दोस्तों जैसे मसाज कर रही हूँ बिल्कुल उसी तरीके से आपको मसाज करनी है अपर डायरेक्शन में, सर्कुलर मोशन में, जिससे कि ब्लड सर्कुलेशन तो इंक्रीज़ होगा ही, साथ ही आपकी स्किन भी ग्लोइंग बनेगी। अब बात करते हैं कि इसको आपको लगाना कब है। दोस्तों, आपको ना रात में सोने से पहले इसको लगाना है। रात भर इसे अपने चेहरे पर लगे रहने दीजिए, नेक्स्ट डे मॉर्निंग वॉश कर लीजिए। अमेजिंग रिजल्ट्स मिलेगा ही मिलेगा, हंड्रेड परसेंट गारंटी है। दोस्तों, जब तक मैं मसाज कर रही हूँ अपने फेस पर, आप मुझे ये बताइए कमेंट करके कि, कि आप मेरे इस वीडियो को दुनिया के किस कोने से देख रहे हैं, आपका नाम, आपकी जगह का नाम, ताकि अगले वीडियो में मैं अपनी वीडियो देखने के लिए आपको थैंक्स कह सकूँ। मेरा पिछला थैंक्स जाता है हरदीप भरी जी को, जो कि बैंगलोर से हैं। इस सीरम को ना पूरी तरीके से आपकी स्किन जो है वो अब्जॉर्व कर लेती है। इसके सारे पोषक तत्व, सोचिए आप, इतने ज़्यादा पावरफुल है कि आपके स्किन के अंदर जाके मिरेकुलस काम करते हैं। तो आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। उम्मीद करती हूँ आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। हमेशा की तरह अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। साथ ही इस वीडियो को अपने दोस्तों में, रिश्तेदारों में भी शेयर कीजिए ताकि आपके ज़रिए उनकी भी मदद हो जाए। Thank you so much for watching this video friends. मिलता है अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय, टेक केयर।